नमस्कार, आप देख रहे हैं Uttar Pradesh Times और मैं हूं आपके साथ ज्योति मिश्रा। आइए नजर डालते हैं आज की सात बजे की सात बड़ी खबरों पर। यूपी के सोनभद्र के म्योरपुर ब्लॉक मुख्यालय से लगभग अस्सी किलोमीटर दूर जोगिंद्रा और ध्रुवा की पहाड़ी में दबा स्वर्ण भंडार जल्द बाहर निकलेगा। जीएसआई के तत्कालीन निदेशक अनिल कुमार सिंह की रिपोर्ट पर केंद्र सरकार ने हरियाणा की गोल्ड माइंस की खुदाई का ठेका दे दिया है। खुदाई कार्य शुरू होने पर दुगदी तहसील में ध्रुवा गांव के आदिवासी विस्थापित होंगे। कानपुर जीएसआई के भूगर्भ शास्त्रियों ने मध्य प्रदेश में गुड़हर पर्वत श्रृंखला से जुड़े जोगिंद्रा और ध्रुवा गांव में वर्ष दो हज़ार आठ से दो हज़ार चौदह के बीच करीब छह साल शोध किया था। रिसर्च के दौरान जोगिंद्रा और ध्रुवा गांव की पहाड़ियों के नीचे दबे सोने के भंडार का पता लगाया। जीएसआई के तत्कालीन क्षेत्रीय निदेशक अनिल कुमार सिंह ने भी निरीक्षण किया था। इसके बाद उन्होंने अपनी रिपोर्ट केंद्र सरकार के पास भेजी थी। इसमें उन्होंने जोगिंद्रा और ध्रुवा की पहाड़ियों के अलावा आसपास के इलाकों में स्वर्ण भंडार होने की संभावना जताई थी। उनकी रिपोर्ट पर केंद्र सरकार ने स्वर्ण भंडार को बाहर निकालने के लिए यूपी और मध्य प्रदेश सरकार को खुदाई कराने की हरी झंडी दी है। सावन की शिवरात्रि और जुम्मे की नमाज को लेकर वाराणसी में शुक्रवार को माहौल गर्मा गया। ज्ञानवापी के बाहर पाँच सौ से ज्यादा नमाजियों ने सड़क पर इकट्ठा होकर हंगामा शुरू कर दिया। नमाजियों ने ज्ञानवापी में नमाज पढ़ने से इनकार कर दिया। उन्होंने काशी विश्वनाथ मंदिर के बाहर अस्थायी गेट के चौखट को हटाने की मांग की है। नमाजियों का कहना है कि जब तक चौखट हटाई नहीं जाती तब तक वो नमाज नहीं पढ़ेंगे। इस दौरान नमाजियों से पुलिस की थोड़ी नोकझोंक भी हुई। उत्तर प्रदेश के Ayodhya से पूरा कलंदर में बारह साल के नाबालिग से हुए रेप के मामले ने हर किसी को चौंका दिया। इस मामले में Samajwadi party के नेता पर आरोप है। Ayodhya में हुए रेप के मामले को लेकर एक अगस्त को विधानसभा में मुख्यमंत्री योगी adityanath ने सपा पर हमला भी किया था और इस मामले में कड़ी कार्रवाई करने की बात कही थी। विधानसभा में इस मुद्दे को उठाने के बाद LUCKNOW में पीड़िता की मां से सीएम योगी ने मुलाकात की। इस दौरान सीएम ने इस मामले के आरोपी और सपा नेता मोईद खान पर कड़ी कार्रवाई का भी भरोसा दिलाया है। सीएम योगी ने विधानसभा में अयोध्या गैंगरेप के मामले में बात करते हुए कहा कि सपा के लोगों से महिला की सुरक्षा को काफी ज्यादा खतरा है। पश्चिम यूपी के दो शिवालय और कांवड़ियों पर शुक्रवार सुबह हेलीकॉप्टर से फूल बरसाए गए। मेरठ कमिश्नर सेल्वा कुमारी जे और आई जी नचिकेता झा ने फूल बरसाए। औघड़नाथ मंदिर मेरठ बागपत के पुरा महादेव मंदिर पर फूल बरसाए। कमिश्नर और आई जी हवाई निरीक्षण भी करते नजर आए। शुक्रवार को सोशल मीडिया पर Akhilesh yadav ने मुख्यमंत्री का नाम लिए बगैर उन पर तंज किया। उन्होंने अपने एक्स अकाउंट पर लिखा, Delhi का गुस्सा LUCKNOW में क्यों उतार रहे हैं? सवाल यह है कि इनकी प्रतिष्ठा को ठेस किसने पहुंचाई? कह रहे हैं सामने वालों से, पर बता रहे हैं पीछे वालों को, कोई है पीछे। गौरतलब है कि योगी ने विधानसभा में यह भी कहा था कि यहाँ पर मैं नौकरी करने नहीं आया हूँ। सवाल प्रतिष्ठा का नहीं है, प्रतिष्ठा यहाँ से ज्यादा मच में मिल जाती है। कुछ दिन पहले लोकसभा में भी Akhilesh yadav ने योगी adityanath पर वार किया था। उन्होंने कहा था कि लोकसभा चुनाव में यूपी में बीजेपी को हरवाने वाले को कोई हटा नहीं पा रहा। जब से उत्तर प्रदेश में हारे हैं तब से कोई नमस्कार नहीं कर रहा है।
जौनपुर लोकसभा सीट से Samajwadi party के सांसद Babu Singh Kushwaha की अवैध संपत्ति मामले में मुश्किलें बढ़ सकती हैं। प्रवर्तन निदेशालय ई डी ने इनको लेकर कार्रवाई तेज कर दी है। प्रवर्तन निदेशालय की टीम शुक्रवार को सांसद Babu Singh Kushwaha की जमीन जब्त करने के लिए पहुंची। ई डी ने Babu Singh Kushwaha के खिलाफ मामला भी दर्ज किया है। बताया जा रहा है कि ये जमीन LUCKNOW में कानपुर रोड स्थित स्कूटर इंडिया के सामने स्थित है। इसकी वर्तमान में कीमत करोड़ों में है। इस अवैध प्रॉपर्टी को लेकर ई डी को जानकारी मिली थी, जिसके बाद अपनी शुरुआती पड़ताल पूरी करने के बाद ई डी के अधिकारी संपत्ति जब्त करने के लिए मौके पर पहुंच गए हैं। ई डी की टीम अपने साथ बुलडोजर भी लेकर पहुंची। फिलहाल आधिकारिक तौर पर इसे लेकर कोई जानकारी नहीं दी गई है। Babu Singh Kushwaha की ओर से भी कुछ नहीं बताया गया है। यूपी बोर्ड दसवीं और बारहवीं कंपार्टमेंट परीक्षा का रिजल्ट घोषित कर दिया गया है। कंपार्टमेंट या सुधार परीक्षा में शामिल होने वाले छात्र यूपी एम एस पी की आधिकारिक website U P M S P dot education dot in या U P result dot N I C dot in पर अपने नतीजे चेक कर सकते हैं। कंपार्टमेंट परीक्षा का आयोजन बीस जुलाई को राज्य भर में कुल तिरानवे केंद्रों पर दो शिफ्ट में किया गया था। दसवीं और बारहवीं की कंपार्टमेंट परीक्षा में कुल बाईस हजार दो सौ अट्ठानवे स्टूडेंट्स शामिल हुए थे। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। यूपी से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Uttar Pradesh Times. धन्यवाद।
हम हैं देश के दिल, उत्तर प्रदेश की धड़कन, Uttar Pradesh Times.